मुलेटिन की शुवात करते हैं उद्धम सिंग नगर दौरी पर पहुँचे मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी का काफिला शनिवार सुभः पंत नगर से नागला पहुँचा इससे पहले सियम ने खिलाडियों का उत्सा वर्धन करने के लिए साइकल रेली को हरी जंटी दिखाए अस दौरान उन्होंने खुद भी कुछ दूरी तक साइकल चलाए जिसके बाद वहा शांतिपूरी गेट आनंदपूर गेट होती हुए शहीद देव बहादूर स्मरती द्वार पहुँचे जहां उन्होंने द्वार का लोकार बन किया सियम धामी नारणपूर तिराहे पर बने शहीद समारक भीब कए और शहीदों को श्रद्धान चली अर्पित की सियम धामी ने कहा कि हाई कोट के आदेश के बाद नगला वास्यों के घर उजड़ने की तलवा लटकी है सरकार उसका समाधान निकालेगी सियम ने कहा कि नियालाय का सम्मान भी किया जाएगा साथ ही लोगों को राहत भी दियेंगे इसके लिए उन्होंने मुख्य सचिफ के साथ चर्चा की है स्वागत के बाद सियम ने रोड शो शुरू किया सियम ने शहीद देव बहादूर थापा के गाउं में बने स्मरती द्वार का लोकार पंड किया है दोरान उन्होंने गाउं में बने स्कूल का नाम शहीद देव बहादूर के नाम में रखने की घोशना की वही नारणपूर शहीद समारक पर शहीदों को श्रद्धान जली अर्पित करने के बाद वे काफिला जो है वो लालपूर होते हुए टूल प्लाजा और किछा शहर पहुंचे रूद्रपूर से मुकेश मंडल की रिपोर्ट तो इसके बादे में तुसमें दिखा राधा राता रहों तो इहां की अधिकान समस्याएं जो में राता हूं